नमस्कार, Nagpur हलचल में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
जंगल में मंगल जरूर है, लेकिन आजकल वहाँ भी बंदिशें हैं। आज हम बात करेंगे जंगल की। हालांकि यहाँ भी हम एक तथ्य रखने जा रहे हैं, जिसके पक्ष में खड़ा होना या न होना आपको खुद तय करना है। बात जुड़ी है हाथियों से। जी हाँ, हम उन्हीं हाथियों की बात कर रहे हैं जिनसे विदर्भ के अनेक क्षेत्रों के लोग परेशान हैं। तो दूसरी तरफ परेशानी यह भी है कि विदर्भ की पहचान बने हाथियों के सरकारी कैंप को अन्यत्र स्थानांतरित करने की सुगबुगाहट तेज हुई है। यह कैंप गढ़चिरौली जिले के सिरोंचा तहसील के कमलापुर वन क्षेत्र में है। विदर्भ के गढ़चिरौली जिले की सिरोंचा तहसील के कमलापुर वन क्षेत्र में सरकारी हाथी कैंप है। यह राज्य का एकमात्र सरकारी हाथी कैंप है। यह दरअसल नक्सल प्रभावित क्षेत्र में आता है। कैंप के कारण कमलापुर ही नहीं बल्कि पूरे विदर्भ को एक विशेष पहचान मिली है। अब यहाँ के हाथियों को गुजरात भेजने का प्रयास किया जा रहा है। गुजरात के जामनगर में एक उद्योग समूह द्वारा बड़ा प्राणी संग्रहालय तैयार किया जा रहा है। उसके लिए विदर्भ के सभी स्थानों से हाथियों को गुजरात में भेजने का प्रयास चल रहा है, जिसका कड़ा विरोध स्थानीय लोग और विभिन्न राजनीतिक दलों के पदाधिकारी कर रहे हैं। जिजाऊ जयंती एवं विवेकानंद जयंती भारत और विदेश में बड़े पैमाने पर मनाया जाता है। इस वर्ष कोविड 19 के चलते उत्पन्न हुई परिस्थिति के कारण केंद्र और राज्य सरकार के दिशा निर्देशों के अनुसार आज शाम चार बजे ऑनलाइन माध्यम से जिजाऊ जयंती मनाई जा रही है। राजमाता जिजाऊ चरित्रमाला का प्रदर्शन रसिकरंज कला मंच कोल्हापुर के कलाकारों द्वारा सांस्कृतिक कार्यक्रम प्रस्तुत किया जाएगा। स्वामी विवेकानंद जयंती के अवसर पर भी आज 12 जनवरी से 14 जनवरी तक सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। 12 जनवरी 2022 को बीवीवी पॉलिटेक्निक एवं 14 जनवरी 2022 को विवेकानंद उच्च विद्यालय में कार्यक्रम संपन्न होगा। सरकार के कोविड 19 दिशा निर्देशों के तहत यह कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। स्वामी विवेकानंद के विचारों पर आधारित कार्यक्रम में स्वामी विवेकानंद की भूमिका स्वामी योगी श्री कृष्ण एवं उनके शिष्य द्वारा निभाई जाएगी। आज शाम चार बजे बीवीवी पॉलिटेक्निक कॉलेज में जिलाधिकारी, प्रशासन एवं लेखाधिकारी दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र के द्वारा समारोह का उद्घाटन किया जाएगा। धंतोली रामकृष्ण मठ के विद्यार्थी भवन में आज राष्ट्रीय युवा दिवस व आज़ादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत विविध कार्यक्रम आयोजित किए गए हैं, जिसमें दीप प्रज्वलन, स्वागत भाषण, स्वागत गीत आदि कार्यक्रमों का समावेश है।
महोत्सव में वक्ता ऋषभ कोहलेकर स्वामी विवेकानंद एक योद्धा सन्यासी विषय पर तथा पूर्व वायुसेना अधिकारी सूर्यकांत चाफेकर राष्ट्र निर्माण में युवाओं की भूमिका इस विषय पर मार्गदर्शन करेंगे। अध्यक्षीय भाषण स्वामी ब्रह्मास्तानंद महाराज करेंगे। समापन व आभार प्रदर्शन के साथ कार्यक्रम समाप्त होगा। कार्यक्रम का ऑनलाइन प्रसारण मठ के यूट्यूब लिंक पर होगा। क्रिकेट क्षेत्र में काफी पुरस्कार प्राप्त कर चुके क्रिकेट खिलाड़ी एवं प्रत्यक्षिक दिव्यांग पराग वाटकर की क्रिकेट एकेडमी के पहले वर्धापन दिन के अवसर पर शहर के प्रथम नागरिक महापौर दयाशंकर तिवारी की अध्यक्षता में महल स्थित नागोबा गली में कार्यक्रम संपन्न हुआ। इस अवसर पर श्री जैन सेवा मंडल महिला समिति की अध्यक्षा रजनी हेमंत जैन एवं भारतीय जैन संगठन Nagpur जिला सचिव डॉक्टर दीपक शेंडेकर प्रमुख अतिथि के रूप में उपस्थित थे। महापौर दयाशंकर तिवारी ने पराग वाटकर के क्रिकेट क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य की प्रशंसा की तथा भविष्य के लिए उन्हें शुभकामनाएं दी। कार्यक्रम का संचालन अरहम जैन ने किया एवं आभार प्रदर्शन पराग वाटकर ने किया। कार्यक्रम में अर्णव जैन, अथर्व अंधारे, ईशान जैन, कार्तिक कामले, नीलम मोदी, ओम जांगड़े, पवन जैन, प्रफुल्ल चांडक, संवेग जैन, संस्कार जैन, संयम जैन, श्रुत जैन, तन्मय खापरे, वीर जैन आदि उपस्थित थे। स्थानीय अरविंदो इंडो पब्लिक स्कूल में विश्व हिंदी दिवस ऑनलाइन मनाया गया। पूरे उत्साह से कक्षा पांचवी से दसवीं तक के विद्यार्थियों ने इस विशेष दिन के बारे में रोचक तथ्य स्कूल्स के साथ साझा की। हिंदी के प्रचार एवं प्रसार में स्कूल के उपक्रम में अरविंद बाबू देशमुख प्रतिष्ठान की शिक्षण अधिकारी निशा चौहान भी प्रमुख रूप से शामिल हुई। देश विदेश की नामचीन हस्तियों ने कार्यक्रम के शानदार आयोजन के लिए शुभकामना संदेश प्रेषित किया। खासकर लंदन से तेजिंदर शर्मा, ऑस्ट्रेलिया से रेखा राजवंशी, पंजाब से डॉक्टर प्रीत अरोरा, कनाडा से सरन घई, मुंबई से रीता दास, उषा जैन श्री, पूनम तिवारी, दुष्यंत कुमार, पुणे से अरुणा जेठवानी, रायपुर से गिरीश पंकज, तिरोड़ी से दिनेश देहाती, डॉक्टर जेनी शबनम सहित कई साहित्यकारों ने विद्यार्थियों की इस सक्रिय भागीदारी की सराहना करते हुए अभिनंदन किया। विद्यार्थियों ने हस्तलिखित बुलेटिन, भारत दर्शन, देश के महान साहित्यकार सहित काफी जानकारियां नोटिस बोर्ड पर अंकित किया। डॉक्टर आशीष देशमुख पूर्व विधायक एवं अरविंद बाबू देशमुख प्रतिष्ठान के कार्यकारी अध्यक्ष ने हिंदी विभाग की सराहना करते हुए सभी विद्यार्थियों का अभिनंदन किया। स्कूल के प्राचार्य राजेंद्र मिश्र ने सभी शुभचिंतकों के प्रति आभार व्यक्त किया। शहर में पिछले दो दिनों से आसमान में छाए बादलों ने मंगलवार को अचानक झमाझम बारिश से शहर को सराबोर कर दिया। शहर में मंगलवार को सुबह से ही आसमान में काले बादलों का डेरा लगा हुआ था और बारिश के आसार नजर आ रहे थे। सुबह दस बजने के बाद अचानक झमाझम बारिश शुरू हुई, जिससे शहर के कई सड़कों पर पानी भर गया था। इस बारिश के कारण शहर की फिजा में ठंडक घुल गई।
एक दिन पूर्व वातावरण में ठंडक कुछ कम थी, किंतु इस बारिश के कारण मंगलवार को पुनः कंपकपाती छूटने लगी है। शहर के वाड़ी इलाके से तो ओले गिरने की खबरें सामने आई हैं। पहले ही सिर पर कोरोना महामारी का खतरा मंडरा रहा है, ऐसे में बेमौसम बारिश का आना बीमारियों को न्योता देने से कम नहीं। इस अचानक आई बारिश से ठंड के साथ साथ लोगों के स्वास्थ्य की चिंता भी बढ़ गई है। एक और पूरा देश कोरोना महामारी से लड़ रहा है, तो दूसरी ओर मंगलवार को अचानक आई बारिश ने लोगों की चिंता और बढ़ा दी। इस बारिश ने बीमार करने वाला मौसम बना दिया है। वहीं मौसम विभाग ने पहले ही बारिश आने का पूर्वानुमान बताया था। जनहित के कार्य करने वाली संस्था जीरो माइल फाउंडेशन पिछले कई वर्षों से विभिन्न उपक्रमों पर जनजागृति का कार्य करती आ रही है। इसी श्रृंखला में संक्रांत के पर्व पर पतंग उड़ाते समय सावधानी बरतने की अपील के जनहित पत्रक का राज्य विधानसभा में विरोधी पक्ष नेता देवेंद्र फडणवीस के हाथों विमोचन किया गया। जनहित पत्रक में दी गई जानकारियों से शहर की अनेक बस्तियों में लोगों को जागरूक करने का प्रयास किया गया है। पतंग उड़ाने के जुनून में अनेक दुर्घटनाओं से कई नागरिकों तथा मूक प्राणियों की जान गंवाई है। जीरो माइल फाउंडेशन के जनहित के कार्यों की सराहना करते हुए पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने संस्था के अध्यक्ष आनंद शर्मा को बधाइयां देते हुए उत्कृष्ट कार्य करते रहने के लिए प्रोत्साहित किया है। जनहित पत्रक में जनजागरण दिशा संदेश की निम्नलिखित जानकारियां बताई गई है। संक्रांति पर्व पर सतर्कता बरतते हुए घर से निकले, तेज धार वाले नायलॉन धागे का ना इस्तेमाल करें और ना ही करने दे। यह तेज धार का मांझा आपके लिए, वाहन चालकों के लिए जानलेवा साबित हो सकता है। आकाश में उड़ने वाले मासूम पक्षियों के लिए भी यह जानलेवा हो सकता है। हाल ही में लॉयंस आइकॉनिक अवार्ड 2022 का आयोजन लॉयंस क्लब इंटरनेशनल डिस्ट्रिक्ट द्वारा बिशप कॉटन स्कूल ग्राउंड में किया गया। महापौर Dayashankar Tiwari, L N Rajendra Singh Bagga Lions iconic award 2022 के मुख्य अतिथि रहे। पुरस्कार समारोह में पूर्व मंत्री रमेश बंग, आशीष बुराड़े और राजा मधुजी भोसले, संदीप खंडेलवाल, जीवन चंद निर्वाण, विनोद वर्मा, लोंढे ज्वेलर्स के निदेशक राजेश लोंढे और आयोजक एल एन विधि झा मुख्य रूप से उपस्थित थे। एल एन विधि झा कहती है, लायंस क्लब दुनिया का सबसे बड़ा संगठन है। लायंस क्लब का आदर्श वाक्य है, हम सेवा करते हैं। आदर्श वाक्य को फॉलो करते हुए हमने ऐसे लोगों को पहचान कर सम्मान दिया जिन्होंने इस कोरोना महामारी की स्थिति में महान काम किया है। यह आयोजन आम व्यक्ति को सम्मानित करने के लिए है जिन्होंने इस कोरोना महामारी की स्थिति में जरूरतमंदों की मदद के लिए बहुत अच्छा काम किया है। लायंस क्लब ने उन्हें लायंस आइकॉनिक अवार्ड 2022 पुरस्कार दिया। महापौर दयाशंकर तिवारी को पुरस्कार समारोह में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया। बाकी लोगों को द लायंस आइकॉनिक अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया।
स्थानीय अरविंदो इंडो पब्लिक स्कूल ने देश के पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी की पुण्यतिथि बड़ी सादगी से मनाई। स्कूल स्टाफ ने शास्त्री जी की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर श्रद्धा सुमन अर्पित किया। स्कूली विद्यार्थियों ने उन्हें ऑनलाइन श्रद्धांजलि अर्पित की। कुछ विद्यार्थियों ने भाषण के वीडियो स्कूल के साथ साझा किए। 9 जून 1964 के दिन उन्होंने भारत के द्वितीय प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली थी। 1965 में उनके कार्यकाल में ही भारत पाकिस्तान युद्ध हुआ था, जिसमें पाकिस्तान को घुटने टेकने पड़े। शास्त्री जी का जन्म 2 अक्टूबर 1904 में मुगल सराय में हुआ था। महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ से उनकी शिक्षा पूरी हुई। शास्त्री जी ने उन्नीस सौ उनतीस में इलाहाबाद में भारत सेवक संघ के सचिव के रूप में कार्य किया था। जय जवान जय किसान का नारा उन्होंने ही दिया था। 10 जनवरी उन्नीस सौ सड़सठ में ताशकंद में उनकी मौत हुई। उनकी मृत्यु की गुत्थी आज तक नहीं सुलझ पाई है। ईमानदारी और सादगी भरा जीवन जीने वाले शास्त्री जी के विचार आज भी देश को और देश की जनता को प्रेरणा देते हैं और सही राह पर चलने की सीख देते हैं। 1961 में उन्हें गृह मंत्री के रूप में नियुक्त किया गया। उन्होंने भ्रष्टाचार निवारण समिति की नियुक्ति की थी। आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के 5 बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college, doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामटी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दत्त के मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामवाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांच पावली और प्रगति हॉल दिगोरी में उपलब्ध है। नगर की सुप्रसिद्ध सामाजिक तथा सांस्कृतिक संस्था ज्येष्ठ मित्र मंडल की ओर से एक सभा का आयोजन किया गया। मंडल अध्यक्ष अर्जुन दास आहूजा ने जानकारी दी कि सभा में संस्था की ओर से उदय अकादमी, देवानी धर्मशाला में सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं। उदय अकादमी गरीब सिंधी विद्यार्थियों के सपनों को साकार करने हेतु आईएएस आईपीएस के शिक्षण के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है। उक्त पुनीत कार्य की निधि अकादमी के प्रताप देवानी को सौंपी गई। आहूजा ने बताया कि ज्येष्ठ मित्र मंडल की ओर से जरीपटका में 4 बोरवेल, 5 वाटर कूलर मशीन लगाए गए। साथ ही गरीब विद्यार्थियों को शिक्षण सामग्री, गरीबों के लिए चिकित्सा का सिलसिला आरंभ है। भविष्य में भी यह जनहित में जारी कार्य शुरू करेंगे। इस अवसर पर उदय अकादमी के प्रताप दीवानी, मंडल उपाध्यक्ष मनोहर लाल आहूजा, सचिव रमेश लाल आसवानी, सह सचिव रमेश सचदेव, महिला प्रमुख संगीता दलवानी व सदस्य लक्ष्मण पेशवानी, राजेश चावला, अधिवक्ता ओम प्रकाश हरवानी, नरेश खुशालानी आदि उपस्थित थे। मान्यवरों का आभार रमेश सचदेव ने माना।
हिंदी विश्व में भारतीय जीवन मूल्यों को प्रसारित करती है। यह विचार महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय वर्धा के कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल ने व्यक्त किए। वे विश्व हिंदी दिवस के अवसर पर सोमवार को हिंदी का वैश्विक परिप्रेक्ष्य पर तरंगाधित राष्ट्रीय संगोष्ठी की अध्यक्षता करते हुए संबोधित कर रहे थे। इस कार्यक्रम में वक्ता के रूप में सांची बौद्ध भारतीय ज्ञान अध्ययन विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर नीरजा अरुण गुप्ता, अंग्रेजी एवं विदेशी भाषा विश्वविद्यालय हैदराबाद के सेवानिवृत्त प्रोफेसर एम वेंकटेश्वर आदि उपस्थित थे। कुलपति प्रोफेसर शुक्ल ने कहा कि विश्व के विभिन्न देशों में हिंदी के विविध रूप है। इससे हिंदी को विश्व में पहचान मिली है। भारत में गिरमिटिया और प्रवासी के रूप में अन्य देशों में गए भारतीय वहाँ दूध और शक्कर की तरह घुल मिल गई है। इस परंपरा में स्वामी विवेकानंद और महात्मा गांधी की भी अनन्य भूमिका रही है। उन्होंने कहा कि हिंदी विज्ञान और तकनीकी की भाषा के रूप में भी विकसित होनी चाहिए। इस संदर्भ में हिंदी विश्वविद्यालय की ज़िम्मेदारी बहुत बड़ी है और इस दिशा में हिंदी का विस्तार करने के लिए विश्वविद्यालय प्रतिबद्ध है। उन्होंने आशा जताई कि वैश्विक परिप्रेक्ष्य में हिंदी विश्व में अपना महत्वपूर्ण स्थान ज़रूर हासिल कर लेगी। रेल यात्रियों की सुविधाओं एवं मांग को ध्यान में रखते हुए रेल प्रशासन द्वारा इंदौर छिंदवाड़ा इंदौर के मध्य दैनिक ट्रेन 15 जनवरी से अगली सूचना तक पेंचवली एक्सप्रेस स्पेशल ट्रेन नए नंबर के साथ चलाई जा रही है। गाड़ी नंबर एक नौ तीन चार तीन इंदौर भंडारकुंड एक्सप्रेस इंदौर से 15 जनवरी को दोपहर एक बजे, छिंदवाड़ा से पौने चार बजे प्रस्थान कर भंडारकुंड 16 जनवरी सुबह पौने पाँच बजे पहुंचेंगी। गाड़ी नंबर शून्य पाँच नौ शून्य भंडारकुंड बैतूल स्पेशल भंडारकुंड से 16 जनवरी को सुबह पौने सात बजे, छिंदवाड़ा से पौने आठ बजे प्रस्थान कर बैतूल 16 जनवरी को दोपहर 12 बजे पहुंचेंगी। गाड़ी नंबर शून्य नौ पाँच आठ नौ बैतूल छिंदवाड़ा स्पेशल बैतूल से 16 जनवरी को दोपहर तीन बजे प्रस्थान कर छिंदवाड़ा रात को 8 बजे तक पहुंचेंगी। गाड़ी नंबर एक नौ तीन चार छिंदवाड़ा इंदौर एक्सप्रेस छिंदवाड़ा से 16 जनवरी को रात साढ़े दस बजे प्रस्थान कर इंदौर 17 जनवरी को दोपहर पौने एक बजे पहुंचेंगी। इस गाड़ी में एक एसी थ्री टायर, चार स्लीपर, आठ सामान्य कोच तथा दो एसएलआर सहित कुल पंद्रह कोच होंगी, जिसमें एसी व स्लीपर कोच आरक्षित रहेंगे तथा सामान्य कोच में मेल एक्सप्रेस भाड़ा के आधार पर यात्रा करने की अनुमति रहेगी। Chamber of association of Maharashtra industry and trade के अध्यक्ष डॉक्टर दीपेन अग्रवाल ने कहा कि पिछले डेढ़ साल से अर्थव्यवस्था का हर क्षेत्र कोविड 19 महामारी की छाया में है और देश के पास इसका कोई हल नहीं है।
शुरुआत में कोविड 19 लॉकडाउन के प्रभाव को मैन्युफैक्चरिंग क्षेत्र में आपूर्ति पक्ष संकट में पड़ गया था, लेकिन प्रतिबंध कुछ हद तक हटा दिए जाने के बाद यह मांग आपूर्ति के जटिल दावपेच में फंस गया, क्योंकि आय कम हो चुकी थी। सरकार ने इस संकट को भी एक अवसर में बदलने का प्रयास किया है, ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि लोग भारत में बने उत्पादों का उपयोग करें और वैश्विक आपूर्ति श्रृंखला का भी हिस्सा बने। सरकार ने 20 लाख करोड़ रुपए के तहत पैकेज की घोषणा की थी। कोविड 19 का सभी जीवन व्यवसायों और देश की अर्थव्यवस्था पर विपरीत असर पड़ा है और यह सिलसिला जारी है। आगामी केंद्रीय बजट 2022 से उम्मीदें काफी अधिक हैं। सरकार को व्यापारियों की मांग का समर्थन करना चाहिए और इसके लिए खुले हाथों से, लेकिन विवेकपूर्ण तरीके से खर्च करने की जरूरत है, ताकि अर्थव्यवस्था को दोबारा पटरी पर लाया जा सके। पिछले पंद्रह दिनों से विदर्भ के सभी जिलों में अति ओलावृष्टि व बेमौसम बारिश का कहर छाया हुआ है, जिस कारण हमारे लाल ईंट उद्योगों का करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ है। इससे उद्योगों के नुकसान के साथ साथ आम नागरिकों का भी नुकसान हो रहा है। प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से इस उद्योग से विदर्भ में साढ़े चार से पाँच लाख लोगों को रोजगार उपलब्ध होता है। The Nag Vidarbha bricks manufacture association के अध्यक्ष गोपाल मेहाडिया व सचिव संजय पालीवाल ने बताया कि इस उद्योग को कोरोना काल से ही ग्रहण लगा हुआ है। कोरोना महामारी, प्राकृतिक आपदा के बाद यह उद्योग गलत सरकारी नीतियों और निजी कंपनियों की मनमानी के बोझ तले दबा हुआ है। इस उद्योग को केंद्र व राज्य सरकार की ओर से किसी भी प्रकार का सहयोग नहीं दिया गया है। वैसे केंद्र सरकार ने इस उद्योग के लिए कुछ सकारात्मक कदम उठाए, लेकिन यह पर्याप्त नहीं है। इस उद्योग पर जीएसटी प्रावधान योजना पर उसे बढ़ाकर 6 प्रतिशत कर दिया गया। इनपुट स्कीम दर जो 5 प्रतिशत था, उसे बढ़ाकर 12 प्रतिशत कर दिया गया है। इस नए दर से केंद्र सरकार को काफी उम्मीदें हैं, लेकिन ईंट उद्योग से जुड़े विशेषज्ञों का मानना है कि यह कदम पर्याप्त नहीं है। दशमेश पिता श्री गुरु गोबिंद सिंह के 355वें प्रकाश पुरब के अवसर पर श्रद्धालुओं ने कलगीधर सत्संग मंडल में गुरु महाराज के दर्शन किए और माथा टेक कर अरदास कर आशीर्वाद प्राप्त किया। श्रद्धालुओं ने हर्षोल्लास उमंग के साथ बादशाह दरवेश गुरु गोबिंद सिंह, शहंशाह गुरु गोबिंद सिंह, धन गुरु गोबिंद सिंह आदि जयघोष के साथ खुशियां मनाई। इसी अवसर पर पिछले कई दिनों से जारी ऑनलाइन इच्छापूर्वक प्रभु सिमरन प्रार्थना व श्री गुरु ग्रंथ साहिब के साप्ताहिक पाठ का समापन हुआ। कलगीधर सत्संग मंडल द्वारा गुरु गोबिंद सिंह प्रकाश पर्व के अवसर पर आयोजित कार्यक्रम में एडवोकेट माधवदास ममतानी ने श्रद्धालुओं को बताया कि कलयुग में श्री गुरु ग्रंथ साहिब महान गुरु है और दस पातशाहियों के आत्मिक स्वरूप है, जिन्हें दस गुरुओं के दर्शन करने हैं उन्हें श्री गुरु ग्रंथ साहिब के दर्शन करने चाहिए और जो गुरु से बात करना चाहता है वह मन लगाकर गुरु ग्रंथ साहिब का हुक्मनामा वचन साहिब पढ़े। गुरु बिलास पुस्तक के रचयिता कवि सोहन जी लिखते हैं कि गुरु जी की सारी संगत के सम्मुख कहा है कि जो प्रेम धारण करके श्रद्धा से श्री गुरु ग्रंथ साहिब का पाठ सुनकर वह पढ़कर भोग पाएगा, उसे करोड़ों यज्ञों का फल प्राप्त होगा और उसकी सभी शुभ इच्छाएं जरूर पूरी होंगी।
लोकतंत्र का चौथा स्तंभ यानी पत्रकार समाज का आईना होता है। पत्रकारिता के क्षेत्र में कोई पत्रकार छोटा या बड़ा नहीं होता, जो समाज के साथ हो रहे अन्याय के विरोध में आवाज उठाकर और सत्यान्वेषण करते हुए अपनी लेख के माध्यम से कोई मुद्दा चर्चा में लाता है और समाज को न्याय दिलाता है, वही पत्रकार कहलाता है। यह विचार संपादक महेश पुरोहित Nagpur ने हिंगनघाट पत्रकार संघ की ओर से आयोजित पत्रकार दिवस समारोह में प्रमुख मार्गदर्शक के तौर पर व्यक्त किए। कार्यक्रम की अध्यक्षता विधायक समीर कुनावार ने की। प्रमुख अतिथि के रूप में उपविभागीय अधिकारी शिल्पा सोनाले, पुलिस निरीक्षक संपत चौहान, उपविभागीय कार्यकारी अभियंता हेमंत पावड़े, पत्रकार गौरवमूर्ति भास्कर कलोड़े, पत्रकार संघ के अध्यक्ष मोहम्मद रफीक आदि उपस्थित थे। कार्यक्रम की शुरुआत सावित्रीबाई फुले और बाल शास्त्री जांभेकर की प्रतिमा के समक्ष दीप प्रज्वलित कर की गई। इस अवसर पर हिंगनघाट प्रेस एसोसिएशन के सदस्य भास्कर कलोड़े को पत्रकारिता में उनके योगदान और सामाजिक रूप से निर्देशित पत्रकार के रूप में सम्मानित किया गया। इस अवसर पर विधायक समीर कुनावार ने कहा कि पत्रकार हमारे राजनीतिक और प्रशासनिक लोगों को हमारे अंदर क्या अच्छा है और क्या बुरा है, इसका जवाब खोजने का रास्ता दिखाने की एक कड़ी है। शहर की सामाजिक संस्था सिंधु युवा फोर्स, Nagpur महानगर पालिका एवं Nagpur मोबाइल डीलर्स एसोसिएशन द्वारा एक भव्य रक्तदान शिविर का आयोजन संत सतरामदास धर्मशाला जरीपटका में किया गया। शिविर में 1000 से भी ज्यादा लोगों ने रक्तदान कर इतिहास रचा। शिविर का उद्घाटन पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस के हाथों दीप प्रज्वलन और माल्यार्पण कर किया गया। इस अवसर पर प्रमुख अतिथि के रूप में मनपा के स्थायी समिति सभापति प्रकाश भोयर, मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी, नगर सेवक वीरेंद्र कुकरेजा, डॉक्टर चंद्रशेखर पाखमोड़े, एडवोकेट श्याम देवानी, पूर्व अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट प्रशांत वैद मंचासीन थे। संस्था के अध्यक्ष गुड्डू केवल रामानी के नेतृत्व में सदस्यों द्वारा पिछले 25 दिनों से जरीपटका एवं आसपास के क्षेत्रों में डोर टू डोर कैंपेन के माध्यम से नए रक्तदाताओं को जोड़ने का जो कार्य किया गया वो मेहनत रंग लाई। शिविर में 174 महिलाओं का रक्तदान करने में सहयोग रहा। शिविर स्थल पर साई केशवदास जग्यासी, श्रृंगी महाराज, पूर्व विधायक मिलिंद माने, पूर्व नगर सेवक सुरेश जग्यासी, घनश्यामदास कुकरेजा, डॉक्टर श्याम केवल रामानी, मुरली केवल रामानी, शंकर भोजवानी, जय सहज रामानी, नरेश खुशालानी, सोनू केवल रामानी, रोहित यादव, राजकुमार इसरानी, श्रीचंद दासवानी आदि मान्यवरों और परिसर के सामान्य नागरिकों ने भेंट दी। समर्पण सेवा समिति द्वारा रविवार को श्री श्री जितेंद्रनाथ महाराज के वंजारी नगर स्थित मठ में जरूरतमंद लोगों के लिए 50 कंबल भेंट स्वरूप दिए गए। संस्था के अध्यक्ष गिरीश व्यास ने संस्था के कार्यों की जानकारी स्वामी जी को दी। इस अवसर पर संस्था के सचिव नरेश जुम्मानी, उमेश महतो, महेंद्र गुप्ता, डॉक्टर गिरीश चांडक, शोभा चांडक, मुस्कान चांडक, रंजन चौधरी, दिनेश पटेल, संजय बहादुले, मनोज तिवारी, उमेश महतो, विनोद आष्टीकर, मनोज ठाकरे आदि उपस्थित थे। इस अवसर पर जितेंद्र नाथ महाराज ने संस्था के अध्यक्ष को आश्वस्त किया कि यह भेंट जल्द से जल्द जरूरतमंदों तक भेज दी जाएगी एवं संस्था द्वारा की जा रहे समाज उपयोगी कार्यों के लिए शुभकामनाएं दी। संस्था द्वारा अगला ब्लैंकेट वितरण कार्य मनसर के आगे पौनी गांव होते हुए खरा आदिवासी गांव में 15 जनवरी को मकर संक्रांति के पर्व पर किया जाएगा। संस्था के पदाधिकारियों द्वारा जरूरतमंदों में तिलगुड़ ब्लैंकेट एवं अत्यावश्यक सामग्री बांटकर संक्रांत मनाया जाएगा। Nagpur महानगरपालिका चुनाव में अधिक सीटें जीतने के लिए रिपब्लिकन पार्टी के विभिन्न दलों को साथ में लेकर प्रचार शुरू कर दिया है। इसमें कांग्रेस और शिवसेना आगे चल रही है। एनसीपी की ओर से भी प्रयास किए जा रहे हैं और भाजपा पहले से ही कई गुटों को हाथ में ले चुकी है। शहर में रिपब्लिकन समुदाय का प्रतिनिधित्व करने वाले कई संगठन हैं, जिसमें कावड़े, कुंभार, आठवले, शेंडे, गवई, आम्बेडकर जैसे प्रमुख नेताओं के समूह शामिल है। मनपा चुनाव में सभी दल सक्रिय है। दूसरी ओर Nagpur मनपा में बहुजन समाज पार्टी मौजूद है। बहुसदस्यीय वार्ड प्रणाली ने कई गुटों को चोट पहुंचाई है। अपेक्षाकृत बड़े निर्वाचन क्षेत्र और मजबूत उम्मीदवारों की कम संख्या के कारण कई गुटों को बड़ी पार्टियों से हाथ मिलाना पड़ता है। भाजपा और कांग्रेस उम्मीदवारी साझा करते हैं, लेकिन लड़ने के लिए अपनी पार्टी के चिन्ह की आवश्यकता होती है। नतीजन रिपा गुटों के अस्तित्व को खतरा हो रहा है, इसलिए इस बार एकजुट होकर अकेले लड़ने की सोच रहे हैं। हालांकि अब तक का अनुभव यही रहा है कि एक ही चर्चा और एक ही खबर होती है, क्योंकि कोई किसी पर भरोसा नहीं करता।
तो Nagpur हलचल में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNEWS. नमस्कार।